Lok Sabha चुनाव से पहले पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी और उनके भाई के बीच ठन गई है। दोनों के बीच लड़ाई Howrah seat को लेकर शुरू हुई, जिसके बाद Mamta didi ने कह दिया कि वो अपने भाई से हर रिश्ता खत्म करती हैं। पूरा मामला क्या है, चलिए विस्तार से आपको बताते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है मेघना सचदेवा, आप मुझे देख रहे हैं LokmatHindi पर। Lok Sabha चुनावों के लिए tmc की Howrah seat के उम्मीदवार प्रसून बनर्जी पर नाराजगी जताने के बाद बंगाल की cm mamata banerjee ने अपने छोटे भाई babun banerjee से सभी रिश्ते तोड़ने का सार्वजनिक ऐलान कर दिया था। हालांकि ये पहली बार नहीं है कि दोनों भाई बहन सार्वजनिक रूप से खुलकर एक दूसरे से लड़े हों। mamata banerjee पहले भी अपने भाई को सुरक्षा नियमों का उल्लंघन करने के लिए कोविड नाइनटीन महामारी के दौरान फटकार लगा चुकी हैं। mamata banerjee के भाई बाबुन ने बुधवार को Howrah seat से trinamool कैंडिडेट के खिलाफ चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा, tmc उम्मीदवार प्रसून बनर्जी को टिकट मिलने से खुश नहीं हूं। प्रसून हावड़ा के लिए सही विकल्प नहीं है। कई सक्षम उम्मीदवार थे जिन्हें नजरअंदाज कर दिया गया। पार्टी ने ठीक नहीं किया। मैं भाजपा में तो शामिल नहीं होऊंगा, लेकिन हावड़ा से निर्दलीय चुनाव लड़ूंगा। भाई के ऐलान के करीब एक घंटे बाद ही mamata banerjee ने कहा कि मैं और मेरा परिवार बाबुन से अपने सभी रिश्ते खत्म करते हैं। मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक दीदी mamata banerjee द्वारा रिश्ता तोड़ने की बात के बाद ही भाई बाबुन के तेवर ढीले पड़ गए। babun banerjee ने अपने बयान से यूटर्न लेते हुए ये कह दिया कि mamata banerjee ने एक अभिभावक के रूप में जो कहा वो सही है। मैं दीदी की बात को आशीर्वाद के रूप में लेता हूं। मैं अकेला नहीं खड़ा हूं, दीदी के लिए सब कुछ करूंगा। इस तरह बाबुन हावड़ा में निर्दलीय चुनाव लड़ने के फैसले से भी पलट गए हैं। babun banerjee का जन्म बंगाली हिंदू ब्राह्मण परिवार में हुआ। पचास साल के बाबुन सात बनर्जी भाई बहनों में सबसे छोटे हैं। परिवार में पांच भाई और दो बहनें हैं। बाबुन उर्फ स्वप्न बनर्जी की शिक्षा दीक्षा भी वहीं हुई। बचपन से उनका लगाव फुटबॉल की तरफ ज्यादा था। परिवार की पार्टी से राजनीति में एंट्री लेने से पहले बाबुन खेल जगत की मशहूर हस्ती भी रहे हैं। एक फुटबॉलर के तौर पर उन्होंने अपना नाम कमाया। शोहरत मिलने के बाद वो अर्जुन पुरस्कार विजेता चुने गए। बाबुन दो हज़ार सोलह में बंगाल ओलंपिक एसोसिएशन के सचिव भी बनाए गए थे। वो मोहन बागान एथलेटिक क्लब के सेक्रेटरी हैं। बाबुन trinamool कांग्रेस खेल प्रकोष्ठ के मुख्य संरक्षक भी हैं। दो हज़ार ग्यारह में ममता पहली बार पश्चिम बंगाल की सीएम बनी। फिर उन्होंने सियासत में कदम रखा। tmc के टिकट पर वो Howrah seat से ही दो बार Lok Sabha का चुनाव लड़ चुकी हैं। दोनों बार जीतकर दिल्ली पहुंची। कुछ वक्त पहले उन्होंने कोलकाता की जगह हावड़ा से वोटर आईडी बनवाई थी। तभी से उनके हावड़ा जिले से चुनाव लड़ने की चर्चा चल रही थी। शायद यही वजह है कि वो हावड़ा से पार्टी कैंडिडेट प्रसून बनर्जी को लेकर बागी तेवर अपनाए थे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।